आप देख रहे हैं दोस्तों आज हमारा टॉपिक है सीलियक डिजीज पर क्या हुता है और क्या कॉज़ेज हैं ग्लूटन इलर्जी या गेहु से अलर्जी या ऐसी कोई इस तरह की चीज़े आपने जो सुनी है उसके बारे में बात करते हैं क्या है यह सीलियक डिजीज कैसे होती है सीलियक डिजीज एक डाइजेस्टिव डिजॉडर है जिसके बज़े से आपके स्मॉल इंटरस्टाइन में प्रॉब्लम्स आते हैं जब भी कोई आप ऐसा खाना खाएं जिसमें के ग्लूटन नाम का प्रोटीन मौजूद हो यह ग्लूटन प्रोटीन गेहु में, राई में, बार्ली में, ऐसी कई सारे अनाज में पाया जाता है और सीलियक डिजीज का मतलब ही यह यही है कि अगर आपको ग्लूटन सेंसिटिविटी है तीगें यह एक आटो इम्यूण डिजीज है उसको damage करते है ठीक है इस disease में अंदर जब भी आप इस प्रकार की कोई भी चीज गेहूं से बनी हुई चीज या राई बारली अनाच से बनी हुई चीज खाते हैं तो gluten उसके अंदर जो मौझूद gluten प्रोटीन होता है वो एक तरीके से आपके immune system को stimulate करता है और immune system आपका activate होके आपके small intestine को damage करता है ठीक है और इसके वज़े से damage intestine होने के वज़े से आपका शरीर कई important nutrients absorb नहीं कर पाता vitamins की कमी, calcium की कमी, protein की कमी, कई सारी चीज़ों की कमी हो सकती है, वज़न कम हो सकता है, कमजोरी हो सकती है भूद कुछ हो सकता है तो बात करते हैं इसके बारे में अगर छोटे बच्चों को ऐसी दिक्कत हो रही है infant है, बहुत ही छोटा है तो उनको digestive trouble हो सकता है पेट में bloating, vomiting, ulty, dust, kubzy, ऐसी चीज़े अब ऐसे में बच्चा क्या बताएगा, बच्चा बोल इरिटेट रहेगा fretful रहेगा, emotionally withdrawn, हस नहीं रहा, खेल नहीं रहा या फिर कई बार excessively आप पर dependent रहना, कि मेरे को गोदी उठाओ, मैरे को गोदी मैं नहीं चलूँगा और ऐसे में बच्चे की growth भी कम हो सकती है इवन आपके दातों में damage हो सकता है tooth enamel को damage हो सकता है बच्चा जो है, even overweight हो सकता है because वो ऐसी चीज़े खाएगा जिससे जादा खाएगा, जिससे उसके पेट को अराम हो रहा है मीठा है, मीठा है, कुछ simple चीज़े खा रहा है गेहों की जगए, केवल simple ऐसी चीज़े खाने लग जाएगा जो दिक्कत नहीं दे रही, जादा मात्रा में so digestive issues क्या हो सकते है ये teenagers में, adults में obviously diarrhea हो सकता है कोई भी चीज़ आपके intestine को irritate करेगी तो वहाँ पे पानी जादा पनेगा और lose motion हो सकता है साथ ही कुछ areas में सूजन जादा होने के वज़े से constipation हो सकता है और vitamin nutrition का problem होने के वज़े से growth कम हो सकती है hair loss हो सकता है puberty late आ सकती है periods में problem आ सकती है height छोटी रह जाए ऐसा हो सकता है तो कई सारी problems हैं इस बिमारी में adults में भी same चीज़ होगी digestive issues, diarrhea, constipation, fatigue, joint pain, bone pain हो सकता है irritability, anxiety, depression periods में problem हड़ियों में गड़ बड़ाना, osteoporosis, anemia खुन की कमी, lactose intolerance भी साथ में पॉजूद हो सकता है कि दूद पीने से भी दिक्कत हो रही है दूद से भी दिक्कत, गेहूं से भी दिक्कत, नाच से भी दिक्कत खाऊं तो खाऊं क्या dermatitis, herpetive performus, itching, blister है skin पर चाले आने लग जाए, ऐसा भी हो सकता है और मुँ में चाले भी हो सकते canker source याने मुँ में चाले ऐसे भी हो सकते है, ठीक है कई सी जे हो सकती है क्या cause है इसका, ये सब क्यों हो रहा है autoimmune disease का मतलब आपकी immunity आपको damage कर रही है, तो सब को क्यों नहीं होता ये genetic reasons है याने याद रखिए अगर आपके family member में किसी को celiac disease है, तो आपको risk है, अगर even एक member आपकी family में है, तो 10 में से 1 परसन आपकी family में उसको होने के चिंचांस है, 10 के 10 को होगा ऐसा नहीं है तो ऐसा नहीं है कि सब के सब को होगा, प्लस कई सारी autoimmune diseases अगर आपको अल्रेडी हैं दूसरी जैसे diabetes type 1 rheumatid arthritis, autoimmune thyroid Edison's disease, jargon syndrome ऐसी diseases के साथ ये disease मौझूद होना possible है तो genetic disorders ये एक तरीक से genetic disorder कह लिजे, साथ में दूसरे genetic disorder जैसे कोई turnal syndrome होता है, एक down syndrome होता है इनके साथ भी ये पाया जाता है ठीक है, पगर ये sensitivity है ये sensitivity कई बार आपको बच्छमन से पता हो नहीं जरूरी, हो सकता है एक दम आए एक बार आप भीमार हुए, एक बार आपको कोई बड़ी चोट लगी हड़ी टूटी एक बार आप hospital में भरती हुए, कोई operation कर रहा है उसके बाद से आपकी, आप मेरे को digestion नहीं हो रहा So it might start because of a trigger ठीक है, ये trigger है, ये सारे trigger बन जाते हैं, जो आपकी छूपी हुई कमजोरी को पकड़ के बाहर लेके आपके है ठीक है, so इसका मतलब क्या है, कि अगर इसको trigger किया जा सकता है तो इसको कुछ तरीके के सही जिंदगी जी के थोड़ा शांत भी किया जा सकता है ये possible है, ठीक है, so diagnosis के लिए क्या होना चाहिए ब्लड टेस्ट इंपोर्टन है, जिससे के इंडिकेट हो सकता है कि आपको celiac disease है और ब्लड टेस्ट के साथ-साथ कई बार confirm करने के लिए इंटस्टाइन की बायोपसी उसका टुकड़ा लेके देखा जा सकता है जरूर नहीं है कि देखना ही है और skin में problem है, पेट में problem है तो blood test से और इन टेस्टों से diagnose किया जा सकता है क्या इसको prevent किया जा सकता है there is no such way to prevent it ऐसा कोई तरीका नहीं है prevent करने का कि बिमारी नहीं हो लेकिन बिमारी है पता करके टेस्ट करके कि मेरे अंदर anti-TTG antibodies है तो वो antibodies है तो आप क्या करें, भई आप में को gluten नहीं खाना चाहिए gluten free diet लेनी चाहिए तो gluten free diet लेने से आपकी problem solve हो सकती है मगर यह जाद रखे, इसको diagnose करना थोड़ा difficult होता है because ऐसे ही symptom, बाकि सारी digestive disorders irritable bowel syndrome और कोई भी digestive problem है पेट में कोई और bacteria virus का infection है उसमें भी ऐसे ही symptom आएंगे तो यह बोलना कि पेट खराब है gluten की allergy के वज़े से है lactose intolerance के वज़े से है कोई infection के वज़े से है, irritable bowel है या कोई और बिमारी है, यह diagnose करना बहुत थोड़ा सा difficult होता है doctors के gastroenterologist के पास जाना जादा बहतर है ठीक है, बाकी एक बारी gluten-free diet ले के दिखना चाहिए, अगर problem आपके solve हो जा रहे है, तो बात ही खतम फिर यह issue है treatment is a gluten-free diet and then अगर gluten ले ले लेते हैं कभी cheating हो जाती है, कभी आपका problem आजा तो फिर वो damage वापस आएगा, विकोज अलर्जी है so allergic sensitivity kind of उसको ठीक करने के लिए, गई बार दबाने के लिए कुछ दबाईयां होती है, जो inflammation कम कर दे because एक बार allergy हो गई, मालीजिये किसी को अगर allergy है, चाला हो गया तो चाला ना आए, उसके लिए तो बचेंग गए कौन सी चीज में gluten नहीं है, राइस में नहीं है, कौन में नहीं है, ओट्स में नहीं है, किनुवा, बक्वीट, मिलेट, इन चीजों में नहीं है और कई ओट्स वाले product जो है, contaminated हो सकते है, gluten के साथ तो सोचके खाईएगा gluten-free लिखा है product में, तो खाईए, मतलब ट्राई करके देखो, अगर gluten बंद करने से आपकी problem solve होती है, तो possibility है कि आपको gluten allergy है, gluten से sensitivity है, ठीक है gluten जो है, कई सारे और चीजों में, जैसे जो gravy's and sauces, कई सारी दवाईयों में भी आ सकता है, lip balm में, lipsticks में भी आ सकता है तो ऐसा hidden gluten भी होता है, तो ऐसा भी होता है, कि gluten-free diet ले लिए फिर भी तिककत है, मैं क्या कर रहा हूँ, मैं तो सिरी lip balm लगा रहा हूँ, अरे भाई, उसमें ऐसा थो है कि ने, so symptom कम हो गए लेकिन फिर भी है, तो छुपे हुए gluten को भी छुपा डुनना चाहिए, so research on it, है न और gluten, जो है, कई बार कई लोग उसको बोलते हैं कि सभी gluten-free diet ले लो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, कई सारे restaurants gluten-free, gluten-free बोलते हैं, ऐसा भी जरूरी नहीं है, gluten खाना जरूरी, ऐसा भी नहीं है, it's your choice, ठीक है, living with celiac disease, इसमें थोड़ा समय लगेगा, आपको अपनी diet, अपनी घर में किसी को है, तो क्या आपको risk है, yes, risk है, 1-10, 10% risk होता है, अगर आपको है, आपके बच्चों को होगा, 10% risk होगा, और क्या वो disease से कोई major issue है, जान का खतरा है, तो कता ही नहीं, ऐसी कोई जान का खतरा नहीं है, can it be cured, क्या आपकी अगर धूप से allergy है, ठीक है, तो क्या उस allergy को खतम किया जा सकता है, नहीं, उसे बचा जा सकता है, you can live a healthy life, same way उसको manage किया जा सकता है, अब क्या gluten-free diet ही एक मातर इलाज है, नहीं, अगर कोई इंसान जिसको सीले एक disease है, वो नहीं सो रहा, दो दिन, तीन, दिन, चार दिन नहीं सो रहा, तो overall irritability body में बढ़ तो एक अच्छी नीद लेना, stress-free life जीना, अच्छी पानी की मातरा अच्छी लेना, एक dry intestine में अगर gluten जाएगा और दिक्कत करेगा, right, so अच्छा lifestyle अगर आप जीते हैं, अच्छे अपने शरीर का ध्यान रखते हैं, healthy diet लेते, balance diet लेते हैं, तो आपकी sensitivity भी कम रहते हैं, दबाईए अगर नहीं दबाया है, like करो, share करो, ताकि ऐसे वीडियो का फाइदा लोगों को हो, okay, thank you, take care.